Hello दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Tezpur की दस सबसे अच्छी जगहों के बारे में, जो कि असम राज्य में स्थित है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Number ten, district museum. Tezpur का म्यूजियम उन्नीस सौ छियासी में स्थापित किया गया था। यहाँ पर दिखाई गई चीज़ों में से कुछ असम के पारंपरिक वस्त्र, चांदी के सिक्के, तांबे के सिक्के, पत्थर की मूर्तियाँ आदि हैं। यह म्यूजियम यहाँ की संस्कृति के बारे में बताता है। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। Number nine, Hazarpur lake. Hazarpur lake Assam के Tezpur में स्थित एक सुंदर झील है। इस झील में अलग-अलग प्रकार के पक्षियों की प्रजातियां देखी जा सकती हैं। यह सुबह और शाम की सैर के लिए बहुत ही अच्छा स्थान है। यह एक अच्छा पिकनिक स्पॉट भी है। नंबर एट, डेकाइजुली। डेकाइजुली लीची के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। इस छोटे क्षेत्र में बहुत सारे लीची के फार्म भी हैं और यह क्षेत्र चाय के बागान के लिए भी फेमस है। भारत के कई हिस्सों में चाय की पत्ती यहीं से जाती है। सर्दियों के मौसम में यहाँ के ऊंचे क्षेत्रों में काफ़ी बर्फबारी देखी जा सकती है। Number seven, bamuni hills. Bamuni hills प्राचीन खंडरों के लिए लोकप्रिय है। इन पहाड़ियों पर मौजूद खंडर उस समय के हैं जब कलयुग की शुरुआत हुई थी। हरी भरी वनस्पतियाँ और यहाँ का निर्मल वातावरण bamuni hills को और भी ज़्यादा मनोरम जगह बनाता है। यहाँ पर आप ट्रैकिंग और रॉक क्लाइंबिंग भी कर सकते हैं। bamuni hills एक अच्छा पिकनिक स्पॉट भी है। नंबर सिक्स, padampukhuri. यह एक सुंदर झील है जिसमें एक द्वीप है। आपको द्वीप पर ले जाने के लिए एक लोहे का पुल भी है। इस द्वीप पर बने पार्क में एक संगीत में फव्वारा भी है। पार्क के आकर्षण में से एक टॉय ट्रेन भी है। यहाँ पर उपलब्ध वाटर स्पोर्ट में रोइंग और पैडलिंग कर सकते हैं। नंबर फाइव, महाभैरव टेम्पल। यह Tezpur का एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। यह भगवान शिव की पूजा शिवलिंग के रूप में की जाती है। इस मंदिर में हर दिन पर्यटकों की भीड़ देखने को मिलती है। दिन की पहली आरती में कई भक्त भाग लेते हैं। यहाँ पर शिवलिंग का पंचामृत महाअभिषेक किया जाता है। नंबर फोर, kolia bhomora Setu. यह पुल ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है जो कि Sonitpur और नागांव को जोड़ता है। यह पुल तीन हज़ार पंद्रह मीटर लंबा है और इसे बनने में लगभग छः साल का समय लग गया था। यह पुल यहाँ के स्थानीय लोगों के लिए एक अच्छा पिकनिक स्पॉट भी है। रात के समय में इस पुल का सुंदर नज़ारा देखा जा सकता है। Number three, nagsankar temple. Nagshankar मंदिर चौथी शताब्दी पुराना है। इस मंदिर में बड़ा तालाब है जो कि मछली और कछुओं की किस्मों का घर है। यहाँ पर कुछ कछुओं की उम्र तो सौ साल से भी अधिक बताई जाती है।
पार्क के परिसर में हिरन, मोर और अजगर भी देख सकते हैं। इस मंदिर में आने वाले पर्यटकों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। Number two, agnigarh hill. Agnigarh hill Assam के प्रसिद्ध आकर्षणों में से एक है। ये एक खूबसूरत पहाड़ी है जहाँ पर्यटक भारी पैमाने पर आते हैं। यह पहाड़ी अनिरुद्ध और उषा की प्रेम कहानी से जुड़ी हुई है। अनिरुद्ध भगवान कृष्ण के पोते थे और उषा बाणासुर की बेटी थी। इस पहाड़ी के ऊपर से Tezpur का एक अच्छा नज़ारा देखा जा सकता है। और अब नंबर वन पर है Chitralekha udyan. Chitralekha udyan को कोल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। यह अपनी सुंदरता के कारण काफ़ी लोकप्रिय है। यह पार्क सुंदर छोटी पहाड़ी से घिरा हुआ है। इस पार्क में मनोरंजन के ऊपर काफ़ी खर्चा किया गया है। इस पार्क में अलग अलग मूर्तियां हैं जिनमें अनिरुद्ध और उषा अलग अलग पोज में नृत्य कर रहे हैं। इस पार्क में एक संगीत में फव्वारा भी है जो हर शाम को धुन बजाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की टूरिज्म प्लेसेस की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.